Madhya Pradesh में फिजूल खर्ची रोकने के लिए मोहन सरकार ने बड़ा फैसला लिया है, जिसके तहत वित्त विभाग ने प्रदेश के 33 विभागों की 70 से ज्यादा योजनाओं पर फिलहाल वित्तीय पाबंदी लगा दी है। यानी इन योजनाओं पर पैसा खर्च करने के लिए संबंधित विभाग को पहले वित्त विभाग से मंजूरी लेनी होगी। अगर मंजूरी मिलती है तो ही योजनाओं पर पैसा खर्च किया जा सकेगा। बताया गया है कि सरकार की तरफ से यह वित्तीय पाबंदी 2025 तक लागू रहेगी, यानी नया वित्तीय साल शुरू होने से पहले सरकार की यह रोक जारी रहेगी। माना जा रहा है कि योजनाओं पर फिजूल खर्ची रोकने के उद्देश्य से यह फैसला लिया गया है। दरअसल Madhya Pradesh सरकार ने हाल फिलहाल में कई प्रमुख योजनाओं को संचालित करने के लिए कर्ज लिया है, जिससे फिलहाल प्रदेश के खजाने पर 4 लाख करोड़ का कर्ज हो गया है। ऐसे में सरकार ने फिजूल खर्ची पर भी रोक लगाने का फैसला लिया है। बताया जा रहा है कि अगस्त महीने में भी सरकार नया कर्ज लेने की तैयारी में है। ऐसे में एक महीने के अंदर ही सरकार दस हजार करोड़ का कर्ज ले चुकी होगी, जिससे कुछ योजनाओं में फिलहाल कटौती देखने को मिल रही है। सरकार ने कहा है कि योजनाओं पर पैसा वित्तीय विभाग की मंजूरी के बाद ही मिलेगा, यानी अगर वित्त विभाग ने मंजूरी नहीं दी तो फिर पैसा अप्रूव नहीं होगा। सड़कों की मरम्मत, डामरीकरण, नवीनीकरण, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, संबल योजना, पीडब्ल्यूडी की सड़कों के सुधार, बोनस का पैसा, सोलर पंप स्कूल स्कीम और विदेश अध्ययन, ये सारी योजनाएं इसमें सम्मिलित हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।